कि साड़े आठ करोड किसान परिवारों के खाते में पलक जबकते आपने देखा होगा स्विच आउन किया और पिएम किसान सन्मान निधी के सत्रा हजार करोड रुपिये सीधे सीधे साड़े आठ करोड किसानों के खाते में जमा हो गए कोई बिचोलिया नहीं कोई कमिशन नहीं सीधा सीधा किसान के पात चला गया संतोसिस बात का है किस योजना का जो लक्ष था वो लक्ष हासिल हो रहा है हर किसान परिवार तक सीधी मदद पहुँचे और जरूरत के समय पहुँचे इस उद्देश में ये योजना सफल रही प्रधान मंत्री जी का जो प्रधान मंत्री कोश निधी से हर किसानों को जो दो हजार रुपए दिया जा रहा है वो ऐसे कोरोना के समय में एक बरधान सा साबित हुआ है हम किसानों के लिए दो हजार रुपए जो हर सीमाही में देने का प्रावधान है वो एक बरधान साबित हुआ है और इससे हम बहुत खुश है करें हर किसान और किसानों के तरफ से अपने गाऊं के सर्व प्रधानमंत्री जी का मैं धन्योद मैं देश के परधानमंतिर नेरद मोदी 젊ंगा किन मों चाँएगा जैसि संकट की गड़ी में किसानों करना देज अरॉप उसके इससे किसानों को बहुत हुआ है कि जैसे खाद भी इनके उपलब्द मोई है इससे मैं दन्यवाद करना चाहूंगा परदान मंतरी मोदी जी का किसान सम्मान निदी के रूप में जो यह दोजार रुपए परदान मंतरी जी के सहुक से मिलते हैं हमें चैनल रुपए बार शेक आते हैं इस लोकडाउन पीरिट में यह हम जैसे छोटे किसानों के लिए बरदान साबित हुए हैं जहां कहीं से भी किसान को कमाई नहीं हो रही थी ऐसी हालत में चैनल रुपए सरकार की तरफ से भी मिले सरकार गम दन्यवाद देते हैं जहां को बार शेक आते हैं